आज मैंने फेसबुक पर एक वीडियो देखी, मैंने सोचा इस मुद्दे को भी थोड़ा सा अपनी तरफ से जितना आगे बढ़ा सकते हैं बढ़ाना चाहिए। और उस police वाले को सस्पेंड तो कर दिया गया, एक्शन ले लिया गया है, लेकिन फिर भी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ मैं आर्मी की, police की, जितने सिक्योरिटी पर्सन हैं, जो भी है, जो हमारे लिए लिटरली अगर वो बुरे वाले हैं ना तो वो भी हमारे लिए ही रोड पे हैं। और कई कई बार उन लोगों के इस रूड बिहेवियर की वजह से भी बहुत सारे क्राइम होने से बच जाते हैं। लेकिन ये जो मैंने दृश्य देखा कि एक police वाले ने एक बाइक वाले की चाबी उसके सर में ऐसे घुसेड़ दी, आपको मैं वीडियो दिखा रहा हूँ और इस वीडियो को शेयर करिएगा आप जितने police वाले हैं उन तक। मैं मेरी Humble Request है, मैं कोई हार्श वर्ड यूज़ नहीं कर रहा, मैं उन्हें कोई अब्यूज़ नहीं कर रहा, मैं उन्हें कोई नसीहत नहीं दे रहा। एक नॉर्मल सिटीज़न होने के तौर पे मेरी उनसे बस एक रिक्वेस्ट है और ये रिक्वेस्ट मैं चाहता हूँ हर police वाले तक पहुँचे। और अगर आप देख रहे हैं तो प्लीज़ इसको पूरा वीडियो सुन लीजिएगा। चौबीस घंटे में से पाँच दस मिनट निकाल लेंगे तो कुछ नहीं चला जाएगा। हम लोग समझते हैं आप लोगों की फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, इरिटेशन का कारण। आप लोग अपने परिवार से दूर रहते हैं, आपकी अपनी समस्याएं हैं, आपके अपने इनकम इश्यूज़ हैं, सरकार आपको कितनी सुविधाएं देती हैं अगर आप बहुत अच्छे रैंक पे नहीं हैं तो ये सब भी सबको पता है। और कई कई जगहों पे जब police वाले ठीक ठाक से बिहेव भी करते हैं तो जनता उनके साथ बुरा बिहेव करती है, ये भी हम लोग देखते हैं और इसका भी मुद्दा उठाया जाता है। मैं अपना मैं कोई बहुत लिखित में स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं बनाता हूँ, जो भी बातें हैं मेरे मन की बातें हैं, जो भी मैं एक्सप्रेस कर रहा हूँ एक जनरल सिटीज़न का पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्रेस कर रहा हूँ। तो मेरी आपसे इतनी ही रिक्वेस्ट है कि कभी भी ऐसा माहौल आया करे, मुझे पता है आप लोग हमेशा हैं हमारे लिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन कभी भी कभी भी ऐसे सिचुएशन हम लोग को जब देखने को मिलता है तो हम लोग आँख बंद करके पूरी पूरी police जात को ही हम लोग उंगली उठा देते हैं और ऐसा करने पे क्रिटिसाइज़ करने लग जाते हैं। मुझे पता है ये चीज़ जब हो रही होती है तो उनके भी सुपीरियर एक्शन लेते हैं और कोई पसंद नहीं करता कि ये चीज़ क्यों हो रही है। लेकिन जो लोग ये करते हैं, जो ऐसा माइंडसेट रखते हैं, मैं उनके लिए कहना चाहता हूँ आप लोग ऐसा मत करिए, क्योंकि एक बार सोच लिया करिए, एक बार बिल्कुल ध्यान से, एक बार ड्यूटी पे निकलने से पहले ये सोचा करिए कि जनता आपके लिए रोड पे जो घूम रही है, आपकी वजह से जो घूम पा रही है फ्रीडम से, वो आपको देख के क्यों डर रही है। आपकी इन्हीं हरकतों की वजह से जनता जो आपको जब देखती है और सोचती है अरे police खड़ी है, वो सही होती है, उसके बावजूद वो ये सोचती है कि अरे police खड़ी है गाड़ी घुमा लो। वो पैदल चल रही जनता भी मुंह छुपा के भाग जाती है कि police खड़ी है, कुछ डांट पीट ना दे, मार ना दे, सवाल ना पूछ ले। डरना तो क्रिमिनल्स को चाहिए। हमारे अंदर किसी के अंदर क्रिमिनलिटी या क्रिमिनल माइंडसेट नहीं होता है, लेकिन फिर भी police को देख के लोग डर जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि police की एक ऐसी इमेज बनी हुई है कि बहुत ज़्यादा भर्तियाँ, आज की डेट का मुझे नहीं पता, लेकिन पहले ये होता था कि कोई भी इधर उधर कोई जात पात के नाम पे भर्ती हो गई, अकेले सरकार है तो यादवों को पेल के भर लिया, सॉरी शब्दों के लिए, और कोई भी सरकारें आती हैं तो अपने कास्ट वालों को फेवर दे देती हैं। मुझे योगी सरकार का नहीं पता कि ठाकुरों को भर रही है कि नहीं, मैं इसलिए मैं कमेंट नहीं कर सकता। तो अगर आप क्वालिफाइड लोगों को नहीं भरते हैं, डिसिप्लिन लोगों को नहीं भरते हैं, प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिलती है, तो वो फील्ड पे रिएक्ट वैसे नहीं करते हैं जैसा उन्हें करना चाहिए प्रोफेशनली। अगर मेरे साथ ही कई बार ऐसा हुआ है कि police वाले ने मुझे रोका है, उन्होंने चाबी निकाल ली है जबकि वो अलाउड नहीं होता। कई बार ऐसा भी हुआ है कि हम लोग बिल्कुल सही होते हैं लेकिन फिर भी वो गाड़ी की फ़ोटो खींच लेते हैं और चालान काट देते हैं। कई बार ऐसा भी हुआ है कि सब कुछ ठीक होते हुए भी जानबूझ के नुक्स निकालते रहते हैं कि अच्छा हेलमेट है ठीक है, इंडिकेटर दिखाओ ठीक है, मेडिकेट दिखाओ ठीक है, कुछ भी करते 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 एक आध चीज़ का काट देंगे। आदमी क्या क्या करके चले समझ में नहीं आता। तो उस चीज़ से बचने के लिए आदमी खुद ही भाग के रहता है। police की एक ऐसी इमेज कैसे बन गई कि police आपकी दोस्त नहीं दुश्मन है, एक विलन की तरह दिखती है। एक जिस नज़रिए से एक क्रिमिनल को देखना चाहिए police को, वो हम आम जनता देखने लग जाती है police को कि देखा डर गए और मन में गालियाँ आ गई, बच के भागने की सोचने लग गए। रिस्पेक्ट तभी नज़र आती जब कुछ हम न्यूज़ सुनते हैं अरे यार कुछ बढ़िया कर दिया, ठीक है ठीक। जो रिस्पेक्ट आज की डेट में आर्मी के लिए कि आर्मी कहीं से चलती है तो मान सम्मान बढ़ा हुआ है कि भाई आर्मी के लिए हम कहीं भी घूसबम्स आ जाते हैं, उतनी रिस्पेक्ट police की भी होनी चाहिए, ये मैं चाहता हूँ। तो police जब ऐसे कारनामे करने पे मजबूर हो जाए कि किसी को फर्जी में मार दे रोक के, माथे में कुछ घुसेड़ दिया, किसी को ह्यूमिलिएट कर दिया, किसी गरीब को मारने पीटने लगे, किसी के सब्जी वाले का ठेला उड़ेल दिया, ये कई वीडियोस आप लोगों ने भी देखी होंगी police वालों की ऐसी हरकतें। मैं बहुत टाइम नहीं लेना चाहता, अगर कोई police वाला देख रहा है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताए कि आप लोग की इस हरकतों से जो हम लोग परेशान होते हैं, जो हम लोग आपको गलत नज़रिए से देखने में मजबूर हो जाते हैं, तो इसका सॉल्यूशन तो सिर्फ आपके पास है। अगर आदमी खुद की छवि नहीं सुधारेगा, अगर मैंने देखा कई बार एक police वाला जब कोई अच्छा काम कर देता है एक, तो पूरी police के लिए सबके लिए रिस्पेक्ट बढ़ जाती है कि देखो police वाले बहुत अच्छे होते हैं, इसने जान पे खेल के बचाया। उसी तरीके से जब एक police वाला बुरा काम कर देता है तो सबको क्रिटिसाइज, आदमी एक माइंडसेट है आदमी का बन जाता है कि police वाले ऐसा करते ही हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा उन्होंने बुरा ही फेस किया है, अच्छा तो बहुत कम फेस किया है। खैर मुझे पता है मैं बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ये आपके ऊपर है कि आपके लिए लोगों के अंदर रिस्पेक्ट आए, आप डिसिप्लिन मैनर में काम करें, आप संविधान से चलें, आप अपने रूल्स लॉज रेगुलेशन सब कुछ फॉलो करें, ताकि जनता अगर कल को आपसे भिड़े भी तो अगर आपको कोई तर्क भी दे तो आप उसको टेक्निकलिटीज़ बता बता के उसको उसके ऊपर कार्रवाई कर सकें, ना कि आप अपने ईगो, इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, ऐठन में आके कि हमें कैसे बोल दिया, जबान कैसे लड़ा ली, आँख कैसे दिखा दी, ये सब अगर आप करेंगे तो सामने से कभी कोई पॉजिटिव रिएक्शन नहीं आएगा। और अगर आ भी गया तो बहुत थोड़ी सी देर के लिए होगा, भविष्य में वो जाएगा, दस लोगों से बातें करेगा, सबके बीच में घुलेगा मिलेगा और एक हेट्रेड पैदा होगी police के लिए। और कई बार आप देखते हैं कि मॉब लिंचिंग्स में police भी शिकार हो जाती है।
तो एक खौफ भी बरकरार होना चाहिए, रिस्पेक्ट भी होनी चाहिए। jai hind, vande matram।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.